दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका आपके अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। जैसे कि हम लोग पढ़ रहे हैं राजस्थान के दुर्ग, आज की इस क्लास में कुछ और दुर्गों के साथ उपस्थित हैं और बहुत ही मोस्ट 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 इम्पोर्टेंट जानकारी आपको इन दुर्गों के संबंध में मेरे द्वारा दी जाएगी। तो दोस्तों, आज का हमारा पहला दुर्ग है शेरगढ़ दुर्ग, जो कि बारां में स्थित है। ये दुर्ग कहाँ है? ये दुर्ग है बारां में और ये जल दुर्ग की श्रेणी के अंदर आता है और इसका निर्माण जो था नागवंशीय शासकों ने करवाया था, सात सौ इक्यानवे ईस्वी में करवाया था। यह बारां की जो अटरू तहसील है उसमें परवन नदी जो है उसके किनारे पर स्थित है। शेरगढ़ का दुर्ग बारां की अटरू तहसील में के पास परवन नदी के किनारे स्थित है। नागवंशीय शासकों ने सात सौ इक्यानवे में इसका निर्माण करवाया था। पहले इस दुर्ग का नाम कोशवर्धन था। शेरगढ़ का पहले नाम क्या था? कोशवर्धन। इसका ये नाम किसने, पहले कोशवर्धन था तो शेरगढ़ किसने रखा? तो शेर शाह सूरी ने इसका नाम शेरगढ़ रखा था। शेर शाह सूरी ने 1542 ईस्वी में मालवा अभियान के दौरान इस दुर्ग पर अधिकार किया था और देवदत्त नागवंशी ने इस दुर्ग में अनेक प्राचीन विहार, बौद्ध मठों का भी निर्माण करवाया था। अटल शिलालेख के अनुसार यह दुर्ग पहले परमारों के पास था, फिर मालवा के सुल्तानों के पास रहा है। और उसके बाद इस दुर्ग के बारे में और अगर अपन जानकारी देखें तो यह दुर्ग जो था ना, इसके बारे में कहा गया है कि मुगल शासक फरकुर फर्रुखसियर ने इस दुर्ग को कोटा महाराव भीम सिंह को दे दिया था और कोटा के दीवान जालिम सिंह ने इस दुर्ग में झालाओं की हवेलियों का निर्माण कराया था और अमीर खां पिंडारी ने अंग्रेज़ों से बचने के लिए इसी दुर्ग में आश्रय लिया था। तो ये तमाम जानकारी है कि इसके संबंध में शेरगढ़ दुर्ग के बारे में, जो कि बारां में है। लेकिन दोस्तों शेरगढ़ दुर्ग एक और भी है जो कि कहाँ है? धौलपुर में है और इसका संबंध भी शेरशाह सूरी से है। ये एक गिरी दुर्ग है और राव मालदेव ने जोधपुर के शासक 1540 में जो है इन्होंने ये इसका निर्माण करवाया था। मालदेव ने करवाया था और जोधपुर के शासक थे, 1540 में कराया था। शेरशाह सूरी ने इसका जीर्णोद्धार करवाया था 1545 में और शेरशाह सूरी ने इस दुर्ग का नाम भी शेरशाह शेरगढ़ रख दिया था। यह दुर्ग धौलपुर के राजा कीरत सिंह की राजधानी के रूप में भी रहा है और इस दुर्ग में हुनहुंकार तोप भी स्थित है और इस दुर्ग में शेरशाह सूरी के गुरु मीर सैयद की दरगाह भी है। यह राजपुताने का एकमात्र दुर्ग जो तीन राज्यों की सीमाओं में स्थित है, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। शेरगढ़ दुर्ग जो है तीन राज्यों की सीमाओं से घिरा हुआ है, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। शाहजहां के पुत्रों दारा शिकोह, मुराद और औरंगजेब के बीच सत्ता को हथियाने के लिए इसी दुर्ग के अंदर आपस में युद्ध हुआ था।
उसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट किला है हमारा दुर्ग है बाला किला, जो कि कहाँ है? अलवर में है। ये ये भी एक गिरी दुर्ग है और आमेर नरेश कोकिल देव के पुत्र अलघु राय ने इसका निर्माण कराया था। वर्तमान में इसके अवशेष मात्र रह गए हैं, जिन्हें रावण देहरा भी कहा जाता है। और हसन खां मेवाती ने इसका जीर्णोद्धार करवाया था। हसन खां मेवाती के पिता का नाम अलावल खां था और हसन खां मेवाती ने खानवा के युद्ध में जो है राणा सांगा का साथ दिया था। इस युद्ध के बाद इस दुर्ग पर मुगलों का अधिकार हो गया था और औरंगजेब की मृत्यु के बाद भरतपुर के शासक सूरजमल ने इस दुर्ग को मुगलों से छीनकर अधिकार कर लिया था और सूरजमल ने ही यहाँ सूरजकुंड का निर्माण भी करवाया था। सूरजमल जो कि जाटों के प्लूटो भी कहलाते हैं और ये भरतपुर के थे। इस दुर्ग में बाबर का, बाबर ने जो है एक रात बिताई थी, एक रात रुका था बाबर। अकबर ने अपने पुत्र जहांगीर को यहाँ पर नज़रबंद किया था। नागौर के दुर्ग की बात करते हैं दोस्तों। नागौर का दुर्ग जो है इम्पोर्टेंट दुर्ग है। नागौर का दुर्ग जिसको अहिछत्रपुर दुर्ग कहा जाता है, अहिछत्रपुर नागौर का प्राचीन नाम है और ये एक धानवे दुर्ग की श्रेणी में आता है। केमास सोमेश्वर के सामंत ने ग्यारह सौ चौवन में इसकी नींव रखी थी और इसका पूरा निर्माण हुआ था 1211 में। फारसी ग्रंथों के अनुसार गजनी के सुल्तान बहराम शाह के सेपहलसार मोहम्मद बहलीम को इस दुर्ग का संस्थापक माना जाता है। मोहम्मद बहलीम जो है इस दुर्ग का संस्थापक माना जाता है। उपनाम क्या है इस दुर्ग के? इसको नाग दुर्ग भी कहते हैं, नगौर भी कहा जाता है, नगाना भी कहा जाता है और अहिछत्रपुर दुर्ग भी कहा जाता है। इसमें दागे गए गोले किले के ऊपर से निकल जाते हैं। यह दुर्ग जोधपुर महाराज गज सिंह प्रथम के पुत्र अमर सिंह राठौड़ की शौर्य गाथाओं का भी प्रतीक है। इस दुर्ग में अमर सिंह की छतरी स्थित है जो कि सोलह खंभों वाली है। और दोस्तों इस दुर्ग के बारे में हम बात करें तो अमर सिंह राठौड़ ने शाहजहां के दरबार में अमर सिंह राठौड़, अमर सिंह की राठौड़ की जिसकी छतरी बनी है, शाहजहां के दरबार में इन्होंने बख्शी सलावत खां का वध कर दिया था। क्यों कहा, क्यों कर दिया था? क्योंकि इन्होंने सलावत खान जिसको जिसको इन्होंने मारा, उसने इन्होंने उसने इसको इन्हों इन्हें गंवार कह दिया था। गंवार कहने पर इन्होंने उनका वध कर दिया था। तो अमर सिंह राठौड़ ने शाहजहां के दरबार में बख्शी सलावत खां का वध कर दिया था। क्यों किया था? क्योंकि सलामत खां ने उन्हें गंवार कहा था। और 1540 में अकबर नागौर आए थे और अकबर ने आमेर के शासक भारमल की सहायता से नागौर में यहाँ पर दरबार लगाया था। अकबर ने यहाँ शुक्र तालाब का निर्माण करवाया था। अकबर के नवरत्नों में शामिल फेजी व अबुल फजल की ये जन्मस्थली है। ब्रिटेन के प्रिंस चार्ल्स ने इस दुर्ग की यात्रा की थी और यूनेस्को द्वारा अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस पुरस्कार से 2007 में इस दुर्ग को सम्मानित भी किया गया था। तो इस दुर्ग की अपने आप में एक इम्पोर्टेंस है, इसको आपको याद रखना है।
उसके बाद हम बात करते हैं शाहबाद दुर्ग की, जो कि कहाँ है? बारां में। ये भी एक गिरी दुर्ग है। चौहान राजा मुकुट मणिदेव ने इसका निर्माण करवाया था 1521 में और इसका उपनाम है सलीमाबाद दुर्ग। और यहाँ पर एक तोप है नवलवान, जो कि 19 फुट लंबी है। और यहाँ पर एक झरना है जिसको चश्मा कहते हैं, कुंठा खो। और अलल पंख, यहाँ पंख युक्त हाथी की एक मूर्ति भी है। और उसके बाद दोस्तों आते हैं बयाना दुर्ग पर। बयाना दुर्ग जो कि बयाना भरतपुर में पड़ता है, ये गिरी और वन दुर्ग की श्रेणी में आता है। यादव वंश के महाराजा विजयपाल ने 1040 में इसका निर्माण करवाया था और इस दुर्ग का नाम है विजय मंदिरगढ़, या यहाँ पर इसको बोलते हैं विजय बादशाह दुर्ग या श्रीपुर दुर्ग भी कहते हैं, सुल्तानकोट दुर्ग भी कहते हैं, शोणित गिरी दुर्ग भी कहते हैं और श्री पंथ दुर्ग भी कहते हैं। इस दुर्ग में चंद्रगुप्त का विजय स्तंभ है, राजस्थान का प्रथम माना जाता है इसको। उषा मंदिर है यहाँ पर एक, और यहाँ पर भीमलाट, अकबरी छतरी और जहांगीरी दरवाज़ा भी स्थित है। बयाना जो है वो नील की खेती के लिए प्रसिद्ध था। यहाँ गुप्तकालीन सिक्के भी मिले हैं बयाना के संबंध में ये जानकारी। उसके बाद दोस्तों हम भरतपुर के और किले की बात करें तो यहाँ पर आता है डीग का किला, जिसे पारिख दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है। बदन सिंह ने 1730 में इसका निर्माण करवाया था। इस दुर्ग में कुल 12 बुर्ज हैं। लखा बुर्ज सर्वाधिक प्रसिद्ध है। ध्रुव टीला नामक बुर्ज भी है यहाँ पर। डीग को जल महलों की नगरी कहा जाता है और इस दुर्ग में महाराजा सूरजमल का महल है। महाराजा सूरजमल के भाई सुल्तान सिंह की समाधि भी यहीं है। यहाँ वजीर मिर्जा सफ़ी की समाधि भी है। उसके बाद दोस्तों भरतपुर के एक अन्य दुर्ग की बात करें तो ये दुर्ग है त्रिभुवन या तिमनगढ़ या बयाना, बयाना भरतपुर में स्थित है ये। तो इस दुर्ग का नाम है त्रिभुवन या तिमनगढ़। बयाना के राजा विजयपाल के ज्येष्ठ पुत्र त्रिभुवन पाल ने इस दुर्ग का निर्माण करवाया था। यह क्षेत्र जो है नील की खेती के लिए प्रसिद्ध था। त्रिभुवनगढ़ तिमनगढ़ किला करौली में भी है, इसी नाम का किला कहाँ? करौली में भी है और मूर्ति तस्करी के कारण ये चर्चा में रहा था। उसके बाद दोस्तों हम बात करें दौसा के दुर्ग की। दौसा का दुर्ग जो है इसका निर्माण बर गुजरों या गुर्जर प्रतिहार ने करवाया था। यह दुर्ग देवगिरी पहाड़ी पर स्थित है और इसकी आकृति सूप छाजले के समान दिखाई है। और कछवा शासकों ने भी इस दुर्ग का निर्माण करवाया था, कुछ हिस्सों का, पूरे दुर्ग का नहीं। यहाँ दादूपंथ, दादूपंथी संत सुंदरदास का जन्म हुआ था और सुंदरदास को दूसरा शंकराचार्य कहा जाता है। यह दुर्ग आमेर के कछवा शासकों की प्रथम राजधानी भी रहा है और मिर्जा राजा जय सिंह का पालन पोषण उनकी माता दमयंती देवी द्वारा इसी दुर्ग में किया गया था। यहाँ चांद बावड़ी भी स्थित है और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय तांत्या टोपे ने भी इस दुर्ग में शरण ली थी। ये दुर्ग था हमारा दौसा का। उसके बाद हम बात करते हैं बसंतगढ़ दुर्ग जो कि सिरोही में है। महाराणा कुंभा ने इसका निर्माण करवाया था। यह दुर्ग पिंडवाड़ा गांव सिरोही में है और यहाँ सीमल खीमल माता का मंदिर भी है। इस मंदिर में लिखे गए एक शिलालेख में राजस्थानादित्य शब्द का लिखित प्रमाण है। उसके बाद हम कोटड़ा किला की बात करें तो ये बाड़मेर में है। किराड़ू के प्रमाण शासकों के द्वारा बनाया गया था। यहाँ यहाँ सरगता कुआं है। पहले जैन संप्रदाय की नगरी थी और इस दुर्ग में एक झरोखा है जिसे मेढ़ी कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है सज्जनगढ़ दुर्ग जो कि उदयपुर में है दोस्तों। महाराजा सज्जन सिंह ने इसका अठारह सौ चौरासी में निर्माण करवाया था। बांसरा नामक एक पहाड़ी पर स्थित है और इसका उपनाम है वाणी विलास महल, मानसून पैलेस। इस दुर्ग का निर्माण ज्योतिषी गणनाओं के केंद्र के रूप में करवाया गया था। यहाँ गुलाब बहुत प्रसिद्ध है यहाँ के। वर्तमान में यहाँ पुलिस का वायरलेस केंद्र बना हुआ है। और उसके बाद आता है दोस्तों सोजत का दुर्ग। सोजत का दुर्ग जो कि पाली में, सोजत पाली में अपन को पता है। निम्बा, जोधपुर के राव जोधा के बड़े पुत्र निम्बा ने इसका निर्माण करवाया था। जोधपुर री ख्यात के अनुसार इसका निर्माण राव मालदेव ने भी करवाया था। सोजत माता के नाम पर सोजत नगर बसा जिसे शुद्धंती या श्रम्बावती भी कहते हैं। यह है सोजत पाली का दुर्ग। उसके बाद हम चलते हैं कुचामन जो कि नागौर में है। कुचामन के दुर्ग की बात करें तो मेड़ता के शासक जालिम सिंह ने जो है वनखंडी नामक महात्मा के आशीर्वाद से इस दुर्ग का निर्माण करवाया था। अन्य मान्यताओं की बात करें तो इसका निर्माण गौड़ क्षत्रियों ने करवाया था। और मंडरायल दुर्ग जो कि करौली में है, ब्रज बहादुर ने इसका निर्माण करवाया था। इस दुर्ग को ग्वालियर दुर्ग की कुंजी भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट बात है। मंडरायल दुर्ग जो कि करौली में है, इसे ग्वालियर दुर्ग की कुंजी भी कहा जाता है। इस दुर्ग में मर्दाना शाह पीर की दरगाह स्थित है। और उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं किशनगढ़ अजमेर के कहरीगढ़ किले की। कहरीगढ़ किशनगढ़ अजमेर में है। यह दुर्ग गुदोलाव तालाब के पास स्थित है। इसके आंतरिक भाग को जीव रखा कहते हैं और वर्तमान में होटल हेरिटेज के रूप में है। और भूमगढ़ या अमीरगढ़ दुर्ग जो कि टोंक में है, इस दुर्ग को दक्खन की चाबी भी कहते हैं। चौमू का किला जो कि जयपुर में है, जयपुर चौमू के पास, जयपुर के पास चौमू है, वहाँ है। इसका निर्माण करण सिंह ने करवाया था। इसे चौमुहागढ़ या रघुनाथगढ़ या धाराधारगढ़ भी कहा जाता है। उसके बाद है कोटा का दुर्ग। कोटा का दुर्ग का निर्माण बूंदी के राजा जेत सिंह के द्वारा कराया गया था और इसमें माधो सिंह संग्रहालय संचालित है। यहाँ के भित्ति चित्र जो हैं बहुत प्रसिद्ध हैं।
उसके बाद हम आते हैं फतेहपुर दुर्ग सीकर में। फतेहपुर दुर्ग जो है, इस दुर्ग में तेलिन का महल है और इसका निर्माण फतेह खां कायम खानी ने करवाया था। अन्य दुर्गों की बात करें, छोटे मोटे और भी बहुत सारे दुर्ग हैं, जिसमें टाटगढ़ का जो दुर्ग है वो अजमेर में है, इसका निर्माण जेम्स टॉड ने करवाया था। पच्चेवर का किला या चौबुर्जा किला जो टोंक में है, यहाँ पर पाड़ा चक्की बनी हुई है। अंसीरगढ़ जो कि टोंक में है, ये निर्माण की शुरुआत तो भोला ब्राह्मण ने की थी, जबकि इसे पूरा अमीर खां पिंडारी ने करवाया था। मनोहर थाना का किला ये झालावाड़ में है, यहाँ काली खो व परवन नदी के किनारे पर स्थित है। यहाँ भीलों की देवी विश्वंती माता का मंदिर भी है। और उसके बाद हम नेक्स्ट किले की बात करें तो माधोराजपुरा किला है। माधोराजपुरा का किला ये फागी जयपुर में है, इसका निर्माण सवाई माधो सिंह ने करवाया था। लक्ष्मणगढ़ का किला जो कि सीकर में है, राजा लक्ष्मण सिंह ने करवाया था, बेड़ नामक पहाड़ी पर है। कांकड़वाड़ी का किला अलवर में है, यहाँ औरंगजेब ने अपने भाई दारा शिकोह को कैद करके रखा था। नीमराना दुर्ग ये अलवर में है, चौदह सौ चौंसठ में बना पांच मंजिला दुर्ग है और पंचमहल के नाम से प्रसिद्ध है। अजबगढ़ का दुर्ग ये अलवर में है, सोलह सौ पैंतीस में अजब सिंह ने इसका निर्माण करवाया था। और भानगढ़ दुर्ग भी अलवर में है, जिसको भूतों का दुर्ग भी कहते हैं। ये पंद्रह सौ तिहत्तर में भगवंत दास आमेर के राजा ने इसका निर्माण करवाया था। अल्बर्ट हॉल की डिजाइनिंग सर क्विंटन जैकब ने की थी। सवाई राम सिंह के समय इस इमारत का निर्माण एवं अठारह सौ सत्तासी में माधो सिंह के काल में सर एडवर्ड बोफर्ड द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। भारतीय और पारसी शैली में बनी ये इमारत है। और सवाई राम सिंह द्वितीय एडवर्ड पंचम के आगमन पर जयपुर शहर को गुलाबी रंग से रंगवाया था। ये कुछ और इम्पोर्टेंट बातें थी, इनको अपन बाद में देखेंगे। फिलहाल आपको सिर्फ इतना ही समझना है, यहाँ पर जितने ये दुर्ग हैं, ठीक है, यहाँ पर जितने ये दुर्ग हैं इन दुर्ग को समझना है यहाँ तक। उसके बाद हम आगे बात करेंगे कुछ महलों की, और ये महल क्या कहते हैं ये अगले वीडियो में अपन जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक देख लीजिए इसको एक बार, फिर अगले वीडियो में हम मिलते हैं। नमस्कार।